Hello and welcome you all, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। इनका नाम है Francesca Albanese और ये यूनाइटेड नेशंस में ह्यूमन राइट के स्पोक्स पर्सन है, जिन्होंने रिसेंटली अपने report में ये कहा कि जिस तरीके से Israel Gaza में अटैक कर रहा है ये कंप्लीट तरीके से जेनोसाइड के कैटेगरी में आता है। जब Israel के ऊपर 7 अक्टूबर 2023 को अटैक किया जाता है तो भारत के साथ बहुत सारे ऐसे देश थे जो उस अटैक को बहुत ही कड़ी शब्दों में उसको क्रिटिसाइज करते हैं। लेकिन जिस तरीके से Israel रिटेलिएट करता है और hamas के नाम पे बहुत सारे जो कॉमन सिविलियंस हैं, महिलाएं हैं, बच्चे हैं, हॉस्पिटल्स को टारगेट करता है और हर टारगेट को अटैक करने के बाद जस्टिफाई इस तरीके से करता है कि वो hamas का हाइड आउट था। उसको देखते हुए भारत के साथ अब बहुत सारे वैसे देश जो Israel के काफी क्लोज हुआ करते थे वो अब क्रिटिसाइज करना शुरू कर दिए। भारत में बहुत सारे लोगों को ऐसा मिसकंसेप्शन है कि Israel और भारत बहुत ही क्लोज फ्रेंड है। तो एक बात मैं बता दूं कि चाइना Israel का second largest bilateral trading partner है। तो Israel के जो बिजनेस है वो चाइना के साथ ज्यादा है और हमारे साथ कम है। और इस चीज का भी ध्यान रखिए कि Israel से टेक्नोलॉजी लेके भारत को वो रिकॉग्निशन वर्ल्ड प्लेटफॉर्म पे नहीं मिलेगा जो रिकॉग्निशन हम डिजर्व करते हैं। तो जब तक कि टेक्नोलॉजी आपका खुद का नहीं रहेगा तब तक आप किसी से उधार मांग के आप अपना रेपुटेशन को बिल्ड नहीं कर सकते हैं। तो कुछ बातों का ध्यान हमें बहुत ही ऑनेस्ट तरीके से रखना है। इस वीडियो में हम जाने हैं कि आखिर में और क्या कहा गया है Francesca Albanese के द्वारा। मगर आगे बढ़ने से पहले आपको मेरा एफर्ट पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें। और अगर आपके पास मेरे लिए कोई सजेशन है तो वो भी आप मुझे ईमेल करके बता सकते हैं। ये है CNN का आर्टिकल जो कि बहुत ही कम वेस्टर्न कंट्रीज के बारे में ऐसा कुछ छापता है जिससे कि उनके इमेज को कहीं से कुछ नुकसान पहुंचे। लेकिन मामला अब इतना ज्यादा आगे बढ़ चुका है कि CNN हो गया या BBC हो गया या इनके जैसे और भी अलग-अलग मीडिया प्लेटफॉर्म्स वो बढ़ चढ़कर अब Israel को क्रिटिसाइज कर रहे हैं। और हालांकि इसके पहले भी बहुत सारे यूनाइटेड नेशंस के जो हाई रैंकिंग ऑफिशियल्स थे वो बढ़ चढ़कर Israel के एक्शन को क्रिटिसाइज किए, लेकिन इसका कोई भी असर Israel के ऊपर नहीं हुआ। तो इससे एक चीज हमें और समझ में आता है कि यूनाइटेड नेशन में जल्द से जल्द रिफॉर्म करना जरूरी है। जिस शब्द का इस्तेमाल किया गया है Francesca Albanese के द्वारा वो ये है कि reasonable grounds, मतलब सफिशिएंट एविडेंस है, प्रूफ है जिसको देख के ये बताया जा सकता है कि Israel जो कर रहा है Gaza में वो जेनोसाइड है। Geneva में Monday को एक report सबमिट किया गया Francesca Albanese के द्वारा जिसका टाइटल था Anatomy of a Genocide. इसमें बहुत ही सिस्टमैटिक तरीके से Francesca ने ये बताया है कि क्यों वो जेनोसाइड वर्ड का यूज कर रहे हैं। आखिर में एक सवाल जो दिमाग में किसी के भी आ सकता है कि जेनोसाइड वर्ड यूज करना कब सही है, तो उसी चीज को डिफाइन किया गया है इस report में, जिसके तहत ये बताया गया है कि आप सिस्टमैटिक तरीके से पूरे ग्रुप को, पूरे कम्युनिटी को जब आप पनिश करते हैं, कहने का मतलब है कि अगर कोई एक आदमी कुछ गलत करता है तो आप उस एक आदमी का जो कम्युनिटी है, जो कास्ट है, जो जो उसका आइडेंटिटी है, आप उस आइडेंटिटी के सभी लोगों को जब आप मारना शुरू कर देते हैं इनडिस्क्रिमिनेट तरीके से, तो वो जेनोसाइड के कैटेगरी में आता है। उसके बाद क्योंकि जब वॉर होता है या कहीं पे भी जब बॉम्बिंग होता है तो उसके अपने एक मेंटल सेटबैक होते हैं, बिल्डिंग्स टूट जाते हैं, जो एक बेसिक नीड होता है वो इंसान को नहीं मिल पाता है। तो कहने का मतलब है कि जिसने कुछ गलत किया आप उसको तो टारगेट कर ही रहे हो, लेकिन उसके साथ आप उस पूरे कम्युनिटी, पूरे रिलीजन, पूरे ट्राइब को ही आप पनिश कर रहे हो। तो ये कुछ बहुत ही सिंपल डेफिनेशन होता है जब जेनोसाइड कहा जाता है किसी भी एक्शन को या किसी भी इवेंट को। अब जैसे ही जिनीवा में इस report को पब्लिश किया जाता है या सबमिट किया जाता है, Israel इस report को कंप्लीट तरीके से रिजेक्ट कर देता है। उसके पीछे का वजह भी है क्योंकि जिस तरीके से Israel एज एन कंट्री को बनाया गया था, अगर इसको आप आज भी अगर आप जाके पढ़ेंगे तो आपको ये मालूम पड़ेगा कि एक देश जो सबसे रिस्पॉन्सिबल है इसके पीछे वो है यूएसए और ब्रिटेन। क्योंकि यूएसए एक सुपर पावर है और कहीं ना कहीं ब्रिटेन को बहुत ही सपोर्ट मिलता है यूएसए का, तो ये लोग अपने जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है उसको ये लोग कभी नहीं मानेंगे। और इसके पहले भी जितने बार अटेम्प्ट्स किए गए हैं कि ये Israel और हमास के बीच में जो वॉर है या जो Gaza में जिस तरीके से अटैक किया जा रहा है उसको रोका जाए, हर उस सारे अटेम्प्ट्स को नल एंड वॉइड कर दिया गया है Israel के द्वारा, क्योंकि बहुत ही स्ट्रॉन्ग बैकिंग है यूएसए का। जो काफी स्पेसिफिक वर्ड्स यूज किए गए हैं फ्रांचेस्का के द्वारा, वो अपने आप में काफी डिस्टर्बिंग है। Systematic slaughter of Palestinian civilians. अब आप सोचिए कि कहीं पे भी अगर आप एक्शन करते हैं या कहीं पे भी अगर मिलिट्री एक्शन होता है तो कोशिश किया जाता है कि वहां पे बहुत ही लो इंटेंसिटी वेपन का इस्तेमाल किया जाए, लेकिन सिविलियंस के एरियाज में बहुत ही हाई ग्रेड ऑफ वेपन का इस्तेमाल किया जा रहा है, जिसमें कि चांसेस बहुत ज्यादा है कि हमास मरे या ना मरे, लेकिन जो कॉमन सिविलियंस हैं उनकी जान तो डेफिनेटली जाएगी। तो ये एज एन कलेक्टिव पनिशमेंट हो जाता है। और इन सब report को देख के ऐसा लग सकता है कि जो कॉमन इजरायलीज हैं वो अपनी सरकार को सपोर्ट कर रहे हैं, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि जो एक्शन होता है या जो कोई भी कहीं पे भी एक्शन किया जाता है वो कुछ एक हाई रैंकिंग ऑफिशियल्स के ऑर्डर को फॉलो किया जाता है। तो बाय डिफॉल्ट क्या होता है कि एक परसेप्शन क्रिएट हो जाता है जिसके तहत ये लगता है कि अगर ये एक्शन हो रहा है कहीं पे तो पूरा का पूरा देश उस एक्शन को सपोर्ट कर रहा है, लेकिन रियलिटी में ऐसा होता नहीं है। और एग्जैक्टली Francesca Albanese ने ये कहा है कि जो अटैक्स किए जा रहे हैं या जिस तरीके से पूरे वॉर को प्लान किया जा रहा है, ये Israel के जो अपर मोस्ट टीयर के लोग हैं वो इसको काफी प्रमोट कर रहे हैं। और ग्राउंड पे जिस तरीके से इजरायली सोल्जर्स का बिहेवियर है ये भी कहीं ना कहीं बताता है कि ये एथनिक क्लिनजिंग की तरफ आगे बढ़ रहे हैं। उसके बाद ये भी कहा गया कि Israeli state of policy of genocidal violence towards the Palestinian people in Gaza, ये सब शब्द अपने आप में काफी डिस्टर्बिंग शब्द होते हैं। और अगर मैं आप लोगों को ठीक इसके एक साल पहले लेके चलूं 2023 के मार्च के महीने में, तो बेंजामिन नेतन्याहू की पार्टी ने ये कोशिश किया था कि Israel के जो सुप्रीम कोर्ट के जो जजेस होते हैं उनका अपॉइंटमेंट खुद सरकार ही करेंगी और कोई भी ऐसा फैसला किया जाएगा सुप्रीम कोर्ट के द्वारा तो वो फैसला ऑटोमेटिकली नल एंड वॉइड हो जाएगा अगर वो फैसला सरकार के खिलाफ आता है तो। इस चीज को देखते हुए काफी ह्यूज प्रोटेस्ट हो रहे थे Israel में और ये प्रोटेस्ट तब तक हो रहे थे जब तक कि हमास ने Gaza में, जब तक कि हमास Israel के ऊपर अटैक नहीं करता है। तो बहुत सारे जो एक्सपर्ट्स हैं वो ये मान रहे हैं कि जिस तरीके से बेंजामिन नेतन्याहू इस वॉर को खींच रहे हैं या हाइपर नेशनलिज्म को क्रिएट किया जा रहा है, ये कहीं ना कहीं अपना इमेज को बचाया जा रहा है। चाहे बीबीसी हो गया या कोई और भी प्रो वेस्टर्न न्यूज एजेंसी, सब बढ़ चढ़कर अब ये कहना शुरू कर दिए हैं कि भूखमरी को, स्टारवेशन को, जिस तरीके से जिस तरीके से कॉमन ह्यूमन बीइंग को जिंदा रहने के लिए एक बेसिक फूड का, सैनिटेशन का जरूरत है, उन सब चीज को काटा जा रहा है ताकि कंप्लीट तरीके से बिन मारे लोग Gaza में मर जाएं। सो अगली बार जब हम ये परसेप्शन क्रिएट करें अपने दिमाग में कि Israel और भारत के बीच में जो संबंध है वो काफी अच्छे हैं, तो उसके पीछे का रीजन आप देखिए कि एग्जैक्टली रीजन क्या है। और कहीं ऐसा तो नहीं कि बस हम बिना पढ़े हम एक नोशन दिमाग में क्रिएट कर लिए हैं कि भारत और Israel के जो रिलेशन है वो अच्छे हैं। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफ़ी चाहूँगा। मैं चाहूँगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you, take care, good bye.